InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों 15 अक्टूबर शिफ्ट वन का पहला पेपर ये पेट का हो चुका है, पेट 2022 का। इसमें आपको आज मैं जल्दी से अपने शॉर्ट वीडियो के माध्यम से एक आंसर की सारे प्रश्नों की एक्यूरेट आंसर की बताने जा रहा हूँ, जिसमें सभी प्रश्नों का एकदम सही उत्तर दिया जा रहा है to the best of our knowledge. और इसके साथ में ये आप लोगों के लिए इस लिहाज से तो महत्वपूर्ण है ही कि आप अपने आंसर की को मिला सकते हैं, आपने जो पेपर दिया उसके हिसाब से आप देख सकते हैं कितने आपके सही बन रहे हैं। साथ ही जिनका अभी तीन शिफ्ट का पेपर बाकी है उनके लिए भी यह बहुत महत्वपूर्ण है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं डायरेक्ट आंसर की से। तो अगर पहले प्रश्न की बात करें कि हरित क्रांति की रणनीति का हिस्सा था, तो इसका जो है उच्च उपज देने वाली किस्में भी थी, सिंचाई भी थी, रासायनिक उर्वरक पीड़ा भी थी, तो पीड़कनाशी भी था, तो ये यह सभी इसका सही आंसर होगा। इसी प्रकार से अगर बात करें बिहार का शोक किसे कहा जाता है, तो कोशिक कहा जाता है। पंचवर्षीय योजनाओं को अंतिम स्वीकृति निम्नलिखित में कौन देता है, तो राष्ट्रीय विकास परिषद देता है। विकासशील अर्थव्यवस्था के प्रारंभिक चरणों में अधिकांश गतिविधियां प्राथमिक क्षेत्र की होती हैं। उसके बाद देखिए तो जो पांचवा प्रश्न है वो है वाणिज्यिक बैंक नहीं है, तो इसमें आपको पता है सिडबी जो है वो वाणिज्यिक बैंक नहीं है। दोस्तों इन सभी में जितना भी इसका सॉल्यूशन होगा वो सब मैं अलग-अलग वीडियोस के माध्यम से इसका पूरा सॉल्यूशन लेके आऊँगा और कैसे कैसे ये आंसर्स कहाँ कहाँ जो भी एक्सप्लेनेशन होगा। अभी हम लोग बस जल्दी से इसके आंसर्स देख रहे हैं ताकि आप लोग को अगली शिफ्ट में इसका फ़ायदा मिल सके। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम संसद के तहत विशेष कानून पारित करके स्थापित, तो ये वैधानिक निगम होता है, स्टैट्यूटरी कॉरपोरेशन। उसके बाद देखिए संघ कार्यकारिणी में कौन सा शामिल नहीं है, तो राष्ट्रपति होता है, प्रधानमंत्री, उप राष्ट्रपति भी होता है, लेकिन राज्यों के मुख्यमंत्री नहीं होते हैं। इसके बाद इसी के हम लोग अगला देखते हैं आठवां प्रश्न। तो आठवां है कि कौन सा अनुच्छेद भारतीय सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना और गठन 124। किसके पास मौलिक अधिकार को लागू करने की शक्ति है, तो राष्ट्रपति के मौलिक अधिकार की लागू करने की शक्ति सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के पास होती है। ठीक है, दसवां प्रश्न देखेंगे, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग निम्नलिखित में से गृह मंत्रालय के अधीन है। ग्यारहवां देखेंगे किसी केंद्र शासित प्रदेश में उच्च न्यायालय को स्थापित करने के लिए, तो इसका आंसर है संसद, ए। उसके बाद देखिए बारहवां प्रश्न अगर हम लोग देखेंगे कि वनस्पति रेशा नहीं है, नायलॉन। तेरहवां है तारों का रंग किस पर निर्भर करता है, उसके तापमान। आपको ये देख के समझ में आ गया होगा कि जो भी प्रश्न पूछे जा रहे हैं वो सभी प्रीवियस ईयर्स में कई कई बार पूछे गए हैं, अलग-अलग विभाग, अलग-अलग आयोग के एग्जाम्स में, तो वही सब प्रश्न पूछे गए हैं। इसी प्रकार से कौन सी गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है, तो ग्रीन हाउस गैस। उसके बाद देखिए तो अगला है निमोनिया किस अंग को प्रभावित करता है, फेफड़े को, लंग्स को।
पंद्रहवां के बाद अब हम लोग सोलहवें प्रश्न पे आते हैं। सोलहवां प्रश्न, इस वाले का जो इसका आपने आंसर निकाला होगा जो सोलहवें प्रश्न का, वो आपका बी निकला होगा बीस परसेंट। सत्रहवें का आप देखेंगे तो इसमें आपका पचास निकला था। अट्ठारहवें का चौदह दशमलव छब्बीस ये वाला आंसर निकला है। देखिए ये सभी का मैं सॉल्यूशन अलग से बता दूंगा, अभी मैं केवल एक बार जल्दी से आप लोग ताकि रिवाइज कर सकें इसलिए बता रहा हूँ। इसका पादप कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है। बीसवां देखेंगे तो बीसवें का आपका जो है ए सही आंसर है बिल्कुल। इक्कीसवें का अगर देखेंगे इस वाले का आंसर इक्कीसवें का, तो ये बी आंसर आ रहा है इसका सौ, ये सही आंसर है। इसी प्रकार से अगर हम लोग उसके आगे बढ़ते हैं तो बाईसवें का देखें, बाईसवें का नूतन पुरातन बिल्कुल सही है। तीसरे का ख्याली पुलाव ख्याली पुलाव पकाना, इसका मुहावरे का अर्थ असंभव बातों की कल्पना करना। महर्षि का महर्षि सी, और इसका जो है ये शब्द युग्म उसका अर्थ भेद, तो ये अवलंब और अविलंब हो जाएगा। किस विकल्प में सभी शब्द पर्यायवाची हैं, तो इसमें आपका डी सही हो रहा है। अभी मैं आपको इसका पूरा सॉल्यूशन के लिए अलग से बताऊंगा कि ये कैसे कैसे ये वाला हुआ। फिलहाल देखिए कैरोलिन्स ब्रदर वाले में इसमें जो है सत्ताईसवें का अगर हम लोग बात करें तो इसमें नो आएगा इसका, यानी डी। अट्ठाईसवें का अगर देखें, अट्ठाईसवें का सी फॉर बेटिंग। उनतीसवें का, उनतीसवें का डी बिल्कुल सही है, पत्नी। तीसवें का देखें तो तीसवें का जो है वो हमारा आ रहा है डी, यानी सौ। इकतीसवें का अगर बात करें, इकतीसवें का भी, इकतीसवें का आपका डी शुक्रवार ही सही है। बत्तीसवें का देखिए पार्शियल का हो जाएगा साइनोनिम इनकम्प्लीट। एंटोनिम की बात करें डिसअपॉइंट का हो जाएगा सेटिस्फाई। उसके बाद वन वर्ड सब्सटीट्यूट, तो ये लेक्सिकोग्राफी सही है। अब ये देखिए थर्टी फोर्थ के बाद अब हम लोग आते हैं थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन पे। तो थर्टी फिफ्थ में देखिए तो आपका ये डी बिल्कुल सही आंसर है। उसके बाद थर्टी सिक्स का अगर हम लोग बात करें तो थर्टी सिक्स का इनमें से कोई नहीं, ये जो है सही आंसर है इसका। थर्टी सेवन का हम लोग देखें, थर्टी सेवन का ये कोलकाता अंडर वाटर मेट्रो वाला पूछ लिया गया है। अड़तीस का देखें तो किस देश के वैज्ञानिक पहला सिंथेटिक एम्ब्रायो, तो ये इजराइल हो गया। नरेंद्र मोदी ने आई आई बी एक्स लॉन्च किया तो ये गुजरात आपका सही है। फिर उसके बाद ताइवान के आसपास अपना सबसे बड़ा, तो ये चीन ने किया है। उसके बाद देखिए चालीसवें के बाद अब हम लोग आते हैं इकतालीसवें प्रश्न पर।
इकतालीसवें में आपका इसमें इकतालीसवां जो है उसमें इसका स्काईलाइट सही है, फोर्टी वन का स्काईलाइट। फोर्टी टू का ये हो जाएगा मुंबई से अहमदाबाद, फोर्टी टू का मुंबई से अहमदाबाद बी। फोर्टी थ्री का अगर बात करें तो बढ़े चलो, ये संस्कृति मंत्रालय का है। फोर्टी फोर का अगर हम लोग बात करें, फोर्टी फोर का तो कौन सा पड़ोसी देश नहीं है, यूएई नहीं है। फोर्टी फिफ्थ का देखें तो इसमें ये A I, A I for Bharat, इसमें आपका आईआईटी मद्रास सही है। फोर्टी सिक्स का चंडीगढ़ में ये अमित शाह इसकी अध्यक्षता करेंगे। फोर्टी सेवेंथ में देखें तो हर घर जल ये गोवा सही है आपका, इसमें अगर सिटी पूछ लेगा तो बुरहानपुर सही है। ये अब की बार के ज़्यादातर करंट अफेयर्स आप देखेंगे, जो मैंने सजेस्ट किया था कि आप लोग घटनासार पढ़िए तो घटनासार से ही लगभग सारे प्रश्न इसमें मिल जा रहे हैं। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस 22 मई सही है ए। सबसे बड़ा द्वीप नदी द्वीप तो माजुली द्वीप है। हंगरी की राष्ट्रीय मुद्रा तो ये हंगरी की राष्ट्रीय मुद्रा क्या है, मुद्रा क्या है तो ये हंगेरियन फॉरेंट, ये डी सही है इसका। इक्यावन का देखें, स्वतंत्रता के बाद भारत के भाषा के आधार पर बने भारत के पहले राज्य आंध्र प्रदेश, बहुत आसान प्रश्न है। लोकसभा में पद धारण करने के लिए न्यूनतम आयु 25 वर्ष सही है। उसके बाद देखिए U N F triple C, इसमें 53 में आप देखेंगे तो ए जो है इसका United Nation Framework Convention on Climate Change, ये सही है। 54 देखेंगे नौटंकी तो उत्तर प्रदेश का है। ओलंपिक समिति का मुख्यालय ये लुसाने स्विट्ज़रलैंड में, A. Powers of the mind ये स्वामी विवेकानंद है, ए। उसके बाद देखिए 56 के बाद अब हम लोग 57 पे देखते हैं। तो 57 का अगर हम लोग बात करें तो 57 में देखिए बी आंसर इसका सही है, पूरी जानकारी देकर। 58 का अगर हम लोग देखें तो 58 में सी आंसर सही है इसका, इनमें से कोई नहीं। फिफ्टी नाइन्थ का ए, फिफ्टी नाइन्थ का ए आंसर सही है। 60 का डी, 60 का डी सही है और 61 का डी सही है। इसमें देखिए अगर आप लोगों को किसी में भी कोई भी कन्फ्यूजन हो कि इसका ये नहीं दूसरा कोई होना चाहिए तो आप लोग इसके कमेंट बॉक्स में उसे लिख सकते हैं और उस पर दोबारा से विचार कर लिया जाएगा। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं 62 की। तो 62 में देखिए तो हमारा जो है ये सी सही है इसका, क्षणभंगुर। 63 की अगर बात करें तो 63 में बी सही है। 64 में देखें तो 64 में ए सही है।
और 65 में देखें तो डी सही है। वैसे तो ये जिसका भी हमें पेपर मिला है लगभग उसने काफ़ी सारे प्रश्न सही लगाए हैं। 66 में देखें तो 66 का सी सही है। उसके बाद देखिए सिक्सटी सेवेंथ की अगर हम लोग बात करें तो सिक्सटी सेवेंथ में डी सही है, इसका छब्बीस दशमलव छः छः लाख। और सिक्सटी एट्थ की बात करें तो सिक्सटी एट्थ का बी सही है, zero point six percent. Sixty ninth का देखें तो ए सही है इसका sixty eight point three three percent. Sixty ninth के बाद सेवेंटी देखें तो सेवेंटी का देखिए डी सही है और सेवेंटी वन का बी सही है, सेवेंटी वन का बी सही है, सात सौ अड़तीस दशमलव चार चार लाख। अगर हम लोग सेवेंटी टू का देखें तो सेवेंटी टू में देखिए सेवेंटी टू में सी सही है इसका पच्चीस और रेशियो थर्टी सिक्स। सेवेंटी थ्री में देखें तो सेवेंटी थ्री में आपका बी सही है इसका, सेवेंटी थ्री में बी। सेवेंटी फोर में देखें तो सेवेंटी फोर में अगेन आपका बी सही है। सेवेंटी फिफ्थ में देखें तो सेवेंटी फिफ्थ में डी सही है। और सेवेंटी सिक्स में देखें तो इसका सी सही है, इकसठ किलोमीटर प्रति घंटा। सेवेंटी सेवन में देखें तो इसमें जो है बी सही है हमारा फिफ्टी थ्री हंड्रेड। देखिए सारे प्रश्नों को हम लोग ने काफ़ी अच्छे से मिला के, हम लोग बिना किसी जल्दबाजी के अच्छे से इसको इधर उधर से मिला के और उसके बाद बुक से ऑफिशियल सोर्सेज से मिलाने के बाद में और सभी प्रश्नों को खुद सॉल्व करने के बाद मैं आपके सामने ला रहा हूँ। सेवेंटी एट की बात करें, सेवेंटी एट का सी सही है नाइन ऑब्लिक थर्टीन। सेवेंटी नाइन का डी सही है दो हज़ार दो। एट्टी का देखें तो एट्टी का ए सही आ रहा है एक परसेंट। एट्टी वन का D ninety six point one five. Eighty two का सी, एट्टी टू का आपका सी सही आ रहा है दो हज़ार सत्रह। और एट्टी थ्री का आपका, एट्टी थ्री का देखेंगे तो एट्टी थ्री का भी सी सही आ रहा है। एट्टी फोर की बात करें तो एट्टी फोर में बी सही आ रहा है। एट्टी फिफ्थ की बात करें तो ये बी अगेन बी ही सही है। एट्टी सिक्स का देखें तो डी सही आ रहा है इसका। देखिए सारे प्रश्न कैसे ये मैथ्स और रीजनिंग और डीआई के आए हैं, इस पर अलग से वीडियो डाल दी जाएगी। फिलहाल देखिए एटी सेवन देखें तो इसमें एटी सेवन का देखिए पिट्रा ड्यूरा वाला है, इसमें शाहजहाँ सही होगा। वैसे तो अकबर के समय में पहले बन गया था पर शाहजहाँ सही होगा। और 88 की बात करें तो ये ताम्रपाषाण युग, 89 की बात करें तो ये राजगृह, आपको ट्रिक्स वगैरह भी बताई गई थी। एटी नाइन्टी की बात करें तो देवनाम प्रियदर्शी कहा जाता है मौर्य सम्राट अशोक को।
इसके साथ ही 91 की बात करें तो 91 में आपका भारत मुगल सम्राट था। 92 की बात करें तो ये विनोबा भावे भूदान आंदोलन कई बार पूछा गया है। दांडी नमक यात्रा के दौरान ये गांधी जी की केवल पुरुषों को सीमित ना रखने के लिए किया था, ये कमला देवी चट्टोपाध्याय ने किया था। इसमें ये प्रश्न थोड़ा टफ आया है, काफ़ी सारे बच्चों का ये गलत भी हुआ है। उसके बाद देखिए नाइन्टी फोर्थ की अगर हम बात करें तो पहली राष्ट्रवाद की अभिव्यक्ति ये फ्रांसीसी क्रांति नेपोलियन के समय पे हुआ था। नाइन्टी फिफ्थ की अगर हम लोग बात करें तो बम्बई से सिंध प्रांत का निर्माण, तो ये सी इसका सही होगा 1935 में। नाइन और नाइन्टी सिक्स की बात करें तो चलो दिल्ली का नारा ये सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। इसके बाद देखिए 97 में जनसंख्या वितरण को आर्थिक कारक नहीं है, तो आर्थिक कारक की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे पानी की उपलब्धता ये ज़्यादा सटीक आंसर बैठता है। विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट, इसमें देखिए तो नाइन्टी एट में थोड़ा सा इसमें कन्फ्यूजन है, लेकिन हमारे हिसाब से इसमें जो है वो आ, नेपाल और तिब्बत ज़्यादा सटीक लग रहा है। इसके बाद नाइन्टी नाइन्थ में इसमें भी थोड़ा सा कन्फ्यूजन है लोगों को अक्टूबर की गर्मी में, लेकिन हमारे हिसाब से उच्च आर्द्रता से जुड़ा उच्च तापमान ये ज़्यादा सटीक बैठ रहा है अगर हम लोग कॉन्सेप्ट्स के इम्प्लीकेशन के हिसाब से देख रहे हैं। और ये जीएमटी वाला आपको कराया भी गया था, ये साढ़े पाँच घंटे। ज़्यादातर प्रश्न देखिए वो रिपीटेड टाइप के पूछे गए हैं। और आप लोग जो आगे की तैयारी कर रहे हैं, अभी तीन शिफ्ट का पेपर बाकी है, अगर आप देखें तो उसमें भी ऐसे ही प्रश्नों को पूछे जाने की काफ़ी ज़्यादा संभावना है। और साथ में जो भी प्रश्न पूछे गए हैं उससे मिलते जुलते प्रश्न ही पूछे जाने, जैसे मान लीजिए कि ये 1935 का जो भारतीय सरकार, भारत सरकार अधिनियम है, इससे हो सकता है कोई और भी ऐसा ही प्रश्न पूछ लिया जाए, या फिर चलो दिल्ली का नारा है, इससे मिलता जुलता कोई और नारा जो है वो भी पूछा जा सकता है। तो जीएमटी है तो हो सकता है वो जो है इससे मिलता जुलता, तो काफ़ी हद तक संभावना होती है कि जो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो उससे मिलता जुलता वो हमें अगले उसके शिफ्ट में देखने को मिल जाए, ताकि बहुत ज़्यादा लोगों का ऑब्जेक्शन ना हो कि एक पेपर बहुत इजी आया और एक पेपर बहुत टफ आया। तो चलिए ये हमारा था जो हमने जल्दी से इसकी सारी आंसर की बता दी। इसके सारे के सॉल्यूशन आपको बहुत ही जल्द चैनल पे अवेलेबल हो जाएंगे और क्यों कैसा हुआ। बाकी आपको अगर कोई भी डाउट हो इससे रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में इसको कमेंट भी कर सकते हैं। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। नमस्कार।